अस्सलाम वालेकुम I hope you all are doing well. Welcome back to my YouTube channel. So friends, आज की इस वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ पहले इस फेस पे शेयर किया था कि हम लोग कंटोरिंग इस तरह के फेस पे किस तरह से जो है वो करेंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि पूरा जो मैंने बाकी का जो मैंने लुक था, बाकी जो आई makeup लुक थी वो किस तरह से क्रिएट की थी इस तरह की hoodedeyes के ऊपर। सो यहाँ पर मैंने जो है कंटोरिंग तक मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। इसके बाद मैंने ब्यूटीफाई बाय आमना का चीक्स पर ब्लश ऑन और हाइलाइटर अप्लाई कर दिया था इनके इस तरह से। और then उसके बाद ये मेरे पास जूश का पोमेड है, इसकी हेल्प से मैं इनकी आईब्रोज़ जो हैं वो उसको शेप करूँगी और फिलअप करूँगी। और जब भी आपको लगे कि आपका जो पोमेड है या आईब्रो किट है वो आपको जो है वो थोड़ी ड्राई लग रही है, या अगर आपके पास कोई भी लाइनर है जो जेल लाइनर है या आईब्रो पोमेड है वो आपको ड्राई लग रहा है, तो वो यानी वो बहुत ज़्यादा स्मजी नहीं हो रहा, तो उसके अंदर आप कोई भी एसेंशियल ऑयल जो है वो डाल सकते हैं। मेरे पास ये ब्यूटीफाई बाय आमना का रोज़ गोल्ड सीरम था, तो ये मैंने इसमें जो है इसके एक से दो ड्रॉप्स जो हैं वो ऐड कर दिए, ठीक है। आप कोई भी डाल सकते हो, आप आलमंड ऑयल के एक दो ड्रॉप्स भी डाल सकते हो, ठीक है। और जनाब अगर आप लोग मेरी वीडियो जहाँ पर भी देख रहे होते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरी वीडियोस जो हैं वो किस तरह की लग रही हैं, और आप लोगों को वाकई में मुझसे कुछ सीखने को अगर मिल रहा है तो आप लोग मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट मैं एक हाइलाइटर शेड ले लूँगी, किसी भी पैलेट का आप ले सक ले सकते हो। और आप जब भी हाइलाइटर शेड अप्लाई करें तो अपना जो एप्लीकेटर है या अपना ब्रश है उसको थोड़ा सा वेट कर लिया करें। उससे ये है कि आपके जो हाइलाइटर शेड्स हैं वो बहुत ज़्यादा पॉपअप होकर जो है वो निकलते हैं, ठीक है। उसके बाद ये you can be का जो एक्सॉटिक फ्लेवर पैलेट है उसका ये जो पिंक शेड है, सॉफ्ट पिंक शेड है, इसको मैं लूँगी। और जब भी आप शेड लें उनको पहले टैप टैप करें ताकि उसका एक्सेसिव जो शेड है पिगमेंट वो ज़्यादा एकदम से नहीं लगे, ठीक है। बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा प्रोडक्ट लेके आपने जो है वो हल्के हाथ से पूरे जो क्रीज लाइन है वहाँ पर अप्लाई करना है एज अ ट्रांजिशन शेड। उसके बाद आपने थोड़ा सा डार्कर शेड लेना है, थोड़ा सा ब्राउनिश टोन का, और आपने एक सॉकेट क्रिएट करना है इस तरह से। और उसके बाद उसकी भी ब्लेंडिंग कर देनी है थोड़े से नीट ब्रश के साथ, यानी ब्रश पे कोई भी कलर जो है वो नहीं लगा होना चाहिए, ठीक है। उससे ये है कि पिंक कलर के साथ ये जो है कलर मर्ज हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपने आ, मैंने ये आई बेस ले ली थी ब्यूटीफाई बाय आमना की। अगर आपके पास कंसीलर है कोई भी आ, तो आप उसके साथ भी क्रीज़ को कट कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से जो है वो मैं इनकी क्रीज़ को कट कर लूँगी। Hoodedeyes के लिए ये होता है कि जब भी आप क्रीज़ को कट करें थोड़ा ऊपर तक करें ताकि जो आइज़ जो हैं बहुत ज़्यादा छोटी लगती हैं, उससे इस तरह की आइज़ जो हैं क्रीज़ को, जो क्रीज़ जो है उसको हम जब बड़ा कट करेंगे तो Hoodedeyes जो हैं वो थोड़ी बड़ी दिखेंगी, ठीक है। इस तरह से हमने आइज़ को जो है वो कट कर लिया। उसके बाद इसके ऊपर जो है वो मैं एक लाइट सा शेड अप्लाई कर दूंगी ताकि ये सेट हो जाए। उसके बाद एक शिमर शेड मैं अप्लाई करूंगी मिस रोज़ के इस पैलेट का। ये बहुत ही कमाल पैलेट है। ये अगर, अगर आपके पास ये वाली एक पैलेट है तो आप लोग इसके साथ बहुत सी लुक जो है वो क्रिएट कर सकते हो। मेरी one of the best best ever palette है ये और इसकी पिगमेंटेशन जो है वो बहुत आउट क्लास है। सो, इसके जो ब्लैक शेड है, ठीक है, इसको मैं आउटर कॉर्नर्स पर जो है वो दूंगी और इनको अच्छी तरह से जो है वो ब्लेंड कर दूंगी। और जब भी आपने ब्लेंडिंग करनी है वो बहुत ही सॉफ्ट हैंड्स है और जब भी आप ब्लैक कलर ख़ास तौर पर अप्लाई कर रही हैं वो उसकी बहुत ही ज़्यादा थोड़ी क्वांटिटी अप्लाई करें, ठीक है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा जो है वो पिगमेंटेड होता है और जल्दी से फिर रिमूव भी नहीं होता। तो जब भी आप ब्लैक कलर अप्लाई करें तो उसको जो है वो थोड़ा थोड़ा सा लेकर और फिर अप्लाई करें, ठीक है। यहाँ पे मैंने आई लैशेज़ के ऊपर जो है वो मस्कारा अप्लाई कर दूँगी और उसके बाद ये मेरे पास बहुत ही कमाल का एक लोकल मार्केट से मैंने लिया था, बी क्यूट का आईलाइनर है, ठीक है, जेल आईलाइनर है। इसको जो है क्योंकि जेल आईलाइनर आईलाइनर्स और पॉमेड वगैरह इस तरह की बहुत ज़्यादा जल्दी ड्राई हो जाते हैं, तो आपने इसको थोड़ा सा लेना है अपने हाथ के ऊपर इस तरह से और जो है इस तरह से आप इसको अप्लाई कर दीजिएगा। जिस शेप में भी आपने अप्लाई करना हो। मैंने इसको जो है वो स्मज किया था, थोड़ा सा ब्लेंड कर दिया था। इस तरह से मैंने इनको एक लाइन क्रिएट की इनकी आइज़ के ऊपर और उसके बाद जो है मैं एक बिल्कुल छोटू सा स्मॉल सा ब्रश लूँगी और उसकी हेल्प से जो है वो मैं इस लाइनर को जो है वो मैं ब्लेंड कर दूंगी, ठीक है। ब्लेंडिंग लाइनर की आपने ऊपर की तरफ करना है ताकि ये जो कलर है आईलाइनर का जो कलर है ब्लैक वो आपके आउटर आई शेडो के साथ जो है वो मर्ज हो जाए, ठीक है। इस तरह से आपने इसकी अच्छी तरह से ब्लेंडिंग करनी है ताकि किसी भी किस्म की जो हार्श लाइन है वो नहीं आए, ठीक है। जब भी आई makeup जो है उसको करने की एक ही की है कि ब्लेंडिंग जो है आपके तमाम कलर्स की वो बहुत ही ज़्यादा कमाल की होनी चाहिए, उससे आपकी जो फिनिशिंग है वो भी बहुत अच्छी निकल कर आती है, ठीक है। आपके जो तमाम कलर्स जो आप अप्लाई करते हो वो भी अलग अलग नज़र आने चाहिए और ब्लेंड भी हुए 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 हों, ठीक है। उसके बाद जो है मैंने थोड़े से ग्लिटर्स अप्लाई कर दिए थे। इनकी जो क्रीज मैंने कट की थी उसके ऊपर मैंने शिमर अप्लाई किया था, उसके ऊपर मैंने ग्लिटर्स अप्लाई कर दिए थे। Then जनाब उसके बाद मैंने आई लैशेज़ अप्लाई कर दी थी। आई लैशेज़ मैंने एस टी की ग्लू के साथ स्टिक किए थे और उसके बाद मैंने इनका जो आईलाइनर है उसको नीट कर दिया था क्योंकि आईलाइनर को नीट करना जो है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। सो नेक्स्ट मेरे पास ये मिस रोज़ का लिपस्टिक पैलेट है, ठीक है। और इसकी हेल्प से जो है मैं इनकी लिप को जो है वो लाइन अप करूँगी, ठीक है, इस तरह से। और उसकी एक शेप दे दूँगी। देन उसके बाद ये मेरे पास हुदा ब्यूटी की बॉम्ब शेल शेड है और इसको मैं अप्लाई करूँगी और here is my final look. आप लोग देख सकते हो कि किस तरह से जो है makeup के साथ हम लोग अपने फेस को किस तरह से बिल्कुल चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इनका आई makeup जो है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट मैंने किया था। पहले इनकी आइज़ बहुत ज़्यादा छोटी लग रही थी, लेकिन makeup के साथ जो है इनकी आइज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो गई थी और फेस स्ट्रक्चर जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा जो है वो शेप में आ गया था, ठीक है। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को कर दीजिएगा subscribe. Till then take care, अल्लाह हाफिज़।